हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका Masale Ka Swad में। आज मैं बनाने जा रही हूँ bread pizza. इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगती है, बच्चों को भी पसंद आएगी और ख़ास बात तो यह है कि बच्चों को सब्जियाँ खिलाने का मौका भी मिल जाएगा। तो चलिए बिना देरी किए इसे फटाफट बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम उसकी टॉपिंग के लिए सब्जियाँ ले लेते हैं। तो मैंने बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च लिया है और टमाटर, टमाटर का बीज निकाल दें और उसी साइज़ के कटे हुए प्याज बराबर बराबर क्वांटिटी में ले लें या फिर सब्जियाँ जैसे आपको पसंद है आप उसके अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इन सबको मिक्स कर दें और इन्हें साइड में रख लेंगे। और यहाँ पर मैं दो bread ले रही हूँ, जिसे कि एक साइड से हल्का सा सेक लेंगे। तो उसके लिए तवा गरम करके मैंने तवे पर हल्का सा बटर लगा लिया है और उस पर डालेंगे दोनों bread के स्लाइस। ध्यान रहे फ्रेंड्स, हमें bread को एक ही साइड से सेकना है, दोनों साइड से बिल्कुल नहीं सेकना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने एक साइड से ही bread को सेका है और एक साइड से वैसे ही है। तो अब हम इसके ऊपर लगाएंगे पिज़्ज़ा सॉस। जिस साइड से हमने bread को सेका था हम उसी साइड में पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे। अगर आपके पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो आप टमाटो सॉस लगा सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, मेरा आप सभी से निवेदन है, अगर आज की recipe आप सबको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और जो हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें, इससे मेरे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। दोनों bread के ऊपर अच्छी तरह से पिज़्ज़ा सॉस लगा लिया है। अब उसके ऊपर डालेंगे चीज़। ये डाइस्ड चीज़ है, ये बहुत ही जल्दी मेल्ट होती है, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप डाइस्ड चीज़ का ही यूज़ करें। अच्छे से चारों तरफ चीज़ को फैला देंगे और अब इसकी टॉपिंग कर लेते हैं। तो जो सब्जियां हमने काट के रखी थी उन्हें इसके ऊपर डाल देंगे। आप चाहें तो अपने पसंद के अनुसार कॉर्न डाल सकते हैं, पनीर डाल सकते हैं, बहुत ही tasty लगती है। फिर से हम थोड़ा सा चीज़ डालेंगे। अभी से ही देखने में कितनी बढ़िया लग रही है ना, एकदम कलरफुल। तो ये bread pizza हमारा तवे पर जाने के लिए रेडी है। तो यहाँ मैंने फिर से तवा को थोड़ा सा गरम कर लिया है और उसके ऊपर थोड़ा सा बटर लगा लिया है। तो अब हम तवे के ऊपर रख देंगे अपना bread pizza और इसे ढक करके इसे पकाएंगे लो फ्लेम पर।
फ्लेम को हमें बिल्कुल लो रखना है, हाई बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर हम हाई फ्लेम या फिर मीडियम फ्लेम रखते हैं तो हमारा bread नीचे से जल जाएगा। तो फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है और आप चाहे तो बीच में थोड़ी देर के लिए फ्लेम को ऑफ भी कर सकते हैं और फिर से ऑन करके लो फ्लेम पर ही इसे चीज़ को मेल्ट होने तक इसे पकाना है। बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाती है, आपको बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा। तो चलिए अब हम ढक्कन हटा करके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये चीज़ मेल्ट हो गया है अच्छे से। तो इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी के पिज़्ज़े को भी हम इसी तरह से बना लेंगे। आप चाहे तो इसे अवन में भी बना सकते हैं। तो यहाँ हमारा दोनों पिज़्ज़ा बन के तैयार है। तो हम इसके ऊपर से डाल देंगे ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स। तो इतना tasty पिज़्ज़ा देख के किसके किसके मुंह में पानी आ गया, आप सब हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि किसे किसे पिज़्ज़ा बहुत ज़्यादा पसंद है। उम्मीद करती हूँ आप सबको ये recipe पसंद आई होगी, तो आप सब भी इसे ज़रूर ट्राई करें और अपना अनुभव हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर खूब कर दीजिएगा।